Welcome everyone, very good morning. आज है एक नया दिन। आज हम 28 अप्रैल 2022 के करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए होने वाला है एवरीवन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो के लाइक का टारगेट जो पूरा है पूरा करने में हमारी जो हेल्प है वो आप ज़रूर करें। आज हम वीडियो के लाइक का टारगेट रखते हैं 200, इसे अचीव करने में हमारी हेल्प ज़रूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। Formula one race Emilia Romagna Grand Prix 2022 का खिताब किसने जीत लिया है? तो यहाँ पर ये जीता है मैक्स वेर्स्टैपेन ने, जो कि रेडबुल के ड्राइवर हैं और ये नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं। दो दो हज़ार बाईस फार्मूला वन वर्ल्ड चैंपियनशिप का चौथा दौर था ये, और फार्मूला वन जो है एक प्रकार की कार रेस है यहाँ पर। और यहाँ पर अगर हम फार्मूला वन के बारे में बात करें तो जिसे हम फार्मूला वन के बारे में जानते हैं, दुनिया की सबसे बड़ी ऑटोमोबाइल रेस प्रतियोगिता है। इसका आयोजन फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल्स की नामक संस्था के द्वारा किया जाता है। इस संस्था की स्थापना 1904 में हुई थी और इसका आयोजन स्थल है यह है इमोला, इटली में हुआ था। Stockholm International Peace Research Institute यानी कि सिपरी द्वारा जारी वैश्विक सैन्य खर्च रिपोर्ट 2021 में भारत किस स्थान पर रहा? तो भारत का स्थान है तीसरे स्थान पर। Stockholm International Peace Research Institute द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक सैन्य खर्च के मामले में भारत तीसरे स्थान पर रहा। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत के सैन्य खर्च वर्ष 2021 में 76.6 बिलियन डॉलर रहा, जबकि 2022 की तुलना में 0.9% और 2021 की तुलना में 33% ज़्यादा है। सिपरी द्वारा प्रकाशित आंकड़ों के अनुसार कुल वैश्विक सैन्य खर्च 0.7% बढ़कर 2013 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जिसका नाम है ट्विटर, इसको 44 बिलियन डॉलर में लगभग तीन हजार तीन, तीन लाख, लगभग तीन सौ तीन लाख, तीन सौ सोलह लाख करोड़ रुपए में, यानी कि तीन हजार तीन सौ अड़सठ अरब रुपए में यहाँ पर अधिग्रहित किया गया है। तो ये किसने खरीदा है? ये यहाँ पर एलन मस्क के द्वारा खरीद लिया गया है। अभी ट्विटर है ना, ये पूरा प्राइवेट कंपनी यहाँ पर बन गई है, मतलब सिर्फ सिंगल व्यक्ति के हाथों में है ट्विटर अभी। तो टेस्ला और स्पेस एक्स के संस्थापक एलन मस्क ने सोशल मीडिया ऐप प्लेटफॉर्म जो है ट्विटर, इसको 44 बिलियन डॉलर में अप्रोक्सीमेटली खरीद लिया है। यह अधिग्रहण टेक वर्ल्ड में सबसे बड़े सौदे के रूप में से एक यहाँ पर देखने को मिलेगा और इस सौदे के तहत एलन मस्क चौवन पॉइंट बीस डॉलर मूल्य शेयरों के साथ ट्विटर का अधिग्रहण करेंगे। ट्विटर जो है इसकी स्थापना 2006 में हुई थी, इसका कैलिफोर्निया हेडक्वार्टर है इसका, और पराग अग्रवाल जो है इसके सीईओ आप लोगों को वर्तमान में देखने को मिलेंगे। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2022 कब मनाया गया? तो 26 अप्रैल को मनाया गया और इस बार की जो थीम है IP and youth innovating for better future. हर गांव में पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी पहला जिला कौन सा बना रहा है? तो ये बना रहा है जामताड़ा, जो कि झारखंड के अंदर है। वहां पर हर गांव में पुस्तकालय जो है ये पहला जिला बना है जहां पर इसको खोला जा रहा है। तो झारखंड का शहर जामताड़ा अपने हर गांव में पुस्तकालय वाला भारत का पहला जिला बन गया है और 8 लाख की आबादी वाले इस जिले में 6 प्रखंडों के अंतर्गत कुल 118 ग्राम पंचायतें और अब प्रत्येक पंचायत में एक सुसज्जित लाइब्रेरी भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। आदित्य बिरला कैपिटल के नए सीईओ कौन बने हैं? तो याद रखना विशाखा मूले को चुना गया है। अच्छा, विशाखा मूले है ना, आदित्य बिरला कैपिटल जो है इसके नए सीईओ बने हैं और विशाखा मूले अजय श्रीनिवास जो है, अजय श्रीनिवासन का स्थान लेंगे। और अगर हम आदित्य बिरला कैपिटल लिमिटेड के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 2007 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर भारत में है। एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य सत्कार मेला आहार 2022 कहाँ पर शुरू हुआ है? ये शुरू हुआ है नई दिल्ली में। यह मेला कृषि और प्राकृतिक खाद्य उत्पादन निर्यात विकास प्राधिकरण और व्यापार भारत व्यापार संवर्धन संगठन के द्वारा आयोजित किया जाता है। आहार मेला उद्योगों के साथ नेटवर्किंग और व्यापारिक संपर्क स्थापित करने, एक उत्पादकों को लॉन्च करने का अवसर प्रदान करता है। आयोजन स्थल नई दिल्ली में है और संस्करण है नौवां। भारत के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन जिसका नाम है दूधवाणी का गया है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर है बी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने गुजरात दौरे के दौरान पशुपालन को समर्पित सामुदायिक रेडियो स्टेशन दूधवाणी का उद्घाटन किया है। यह सामुदायिक रेडियो स्टेशन किसानों को कृषि और पशुपालन संबंधी प्रमुख वैज्ञानिक जानकारियां प्रदान करने के लिए स्थापित किया गया है। गुजरात, जिसकी राजधानी है गांधीनगर, मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल, गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और न्यायाधीश हैं अरविंद कुमार। तटीय रेखा है 1600 किलोमीटर और वैसे है 1214 किलोमीटर। महत्वपूर्ण नेशनल जो पार्क हैं, गिर फॉरेस्ट नेशनल पार्क है, ब्लैक बक नेशनल पार्क है, वसंदा नेशनल पार्क है, gulf Kutch marine national park भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। किस देश ने सर्वाधिक झंडे फहराने का Guinness book of world record बनाया है? तो भारत ने। और भारत के बिहार के जगदीशपुर में बाबू वीर कुंवर सिंह ने जयंती के मौके पर आयोजित विजयोत्सव के दौरान एक साथ झंडा फहराने का नया रिकॉर्ड बनाया है। इससे पहले पचास हजार झंडे फहराने का रिकॉर्ड पाकिस्तान के नाम था। बिहार के इस रिकॉर्ड का 78,000 से ज़्यादा लोगों ने तिरंगा फहराया है। प्रणहिता पुष्करलु त्योहार 2022 त्योहार किस राज्य में मनाया गया है? तो याद रखना तेलंगाना में। तेलंगाना राज्य में प्रणहिता पुष्करलु त्योहार मनाया गया है। पुष्करलु एक भारतीय त्योहार है जो कि नदियों की पूजा के लिए समर्पित है और इसे पुष्करलु यानी कि तेलुगु के अंदर पुष्कर, पुष्करा कन्नड़ में और पुष्कर के नाम से भी जाना जाता है। अच्छा, आज का आपका टेस्ट का क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रायसीना डायलॉग के सातवें संस्करण का उद्घाटन कहाँ करेंगे, तो आपको बताना है। सो एवरीवन, ये था आज का हमारे वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। हाँ, 200 लाइक का हम टारगेट रखते हैं तो उसे, उसे अचीव करने में हमारी हेल्प जरूर कीजिएगा। Thank you.